कौन सी घटना प्रकाश ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में मतलब परिवर्तित करती है, आपको यह बताना है। बताइए सभी लोग। हाँ बिल्कुल साधना जी, बहुत बढ़िया। सवाल को पढ़िए और इसके बाद आप लोग इसका उत्तर दीजिए। तो देखिए एक घटना होती है श्वसन। श्वसन के दौरान क्या होता है, तो याद रखिएगा इसके दौरान हमारे शरीर में ग्लूकोज के साथ ऑक्सीजन मिलता है और ये इसको तोड़ता है किसमें, कार्बन डाइऑक्साइड में, किसमें, वाटर में, और इसके साथ ये एनर्जी देता है। किस रूप में देता है एनर्जी सर? एटीपी के रूप में। सर एटीपी का पूरा मतलब क्या है? एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट है। सर एटीपी का निर्माण कहां पर होता है? ये इसका निर्माण होता है याद रखिएगा हमारे शरीर के अंदर कोशिकाओं में, वो भी कोशिकाओं में कहां पर, माइटोकॉन्ड्रिया में। कहां पर निर्माण होता है? माइटोकॉन्ड्रिया में। और यही कारण है कि इसीलिए माइटोकॉन्ड्रिया जो है इसको क्या बोलते हैं, इसे हम लोग कहते हैं पावर हाउस ऑफ सेल, या फिर इसे कहते हैं कोशिका का शक्ति गृह कहते हैं। रेस्पिरेशन के बारे में याद रखिएगा, ये एक कैसा प्रोसेस, ये एक अपचयी प्रक्रिया है, कैटाबॉलिक प्रोसेस है। किसका कैटाबॉलिज्म हो रहा है इसमें, किसका अपचय हो रहा है? ग्लूकोज का अपचय हो रहा है। किसका? ग्लूकोज का। याद रखिएगा जो रेस्पिरेशन है ये कैसा एक्सोथर्मिक प्रोसेस है, उष्माक्षेपी प्रक्रिया है। सर कैसे उष्माक्षेपी प्रक्रिया है? क्योंकि यहां पर देखिए, यहां पर एनर्जी रिलीज हो रहा है। एनर्जी क्या हो रहा है? रिलीज हो रहा है, वो भी किस फॉर्म में? In form of ATP. लेकिन जब बात करते हैं दोस्तों फोटोसिंथेसिस की, ये जो प्रकाश संश्लेषण है इसका सही उत्तर है प्रकाश संश्लेषण। अब हम लोग इसके ऊपर थोड़ा बात करते हैं। इस प्रकाश संश्लेषण के दौरान क्या होता है, सिक्स कार्बन डाइऑक्साइड और बारह वाटर ये मिलता है किसके उपस्थिति में? सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में। सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में ये बनाता है क्या, C six H twelve O six, और साथ ही साथ बनाता है सिक्स एच टू ओ, साथ ही साथ बनाता है सिक्स क्या, ऑक्सीजन। यहां पर देखिए क्या बना, मुख्यतः बना ग्लूकोज। क्या बना यहां पर? ग्लूकोज बना। यानी कि ये जो आपका प्रकाश संश्लेषण है, प्रकाश संश्लेषण हो क्यों रहा है? प्रकाश संश्लेषण हो रहा है ताकि ज्यादा से ज्यादा ग्लूकोज बने। प्रकाश संश्लेषण का प्राइमरी प्रोडक्ट क्या है, प्राथमिक उत्पाद क्या है? ग्लूकोज है। लेकिन प्रकाश संश्लेषण के लिए सर जरूरत किन किन चीजों की होती है? इसके लिए हमें क्या चाहिए? एक तो कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए, दूसरा क्या चाहिए? वाटर और मिनरल, यानी कि जल और खनिज चाहिए, और तीसरा क्या चाहिए? तीसरा हमें चाहिए सनलाइट, यानी सूर्य का प्रकाश। और यहां पर आप देखिए ये जो सूर्य का प्रकाश है, सूर्य का प्रकाश का यूज हुआ और उससे क्या बना? ग्लूकोज बना। यानी कि प्रकाश ऊर्जा किसमें बदला? ये बदला केमिकल ऊर्जा में।
बात समझ में आ रही है? क्लियर है सबको? अब सवाल उठता है कि सर ये पेड़ पौधे जो हैं इनको ये जल और खनिज कहां से मिलता है? पेड़ पौधे जल और खनिज कहां से मिलता है? तो याद रखिएगा पेड़ पौधों के जड़ों में रूट हेयर्स होते हैं। जड़ के अंदर क्या होते हैं? तो रेशे होते हैं। ये रेशे क्या करते हैं? मिट्टी से किस विधि के द्वारा? परासरण विधि के द्वारा। ये जड़ के रेशे मिट्टी से परासरण विधि के द्वारा जल और खनिज को अवशोषित करेंगे। और फिर आता है तना, और इस तने के अंदर दोस्तों ऐसे एक स्ट्रक्चर होता है जिसे हम क्या कहते हैं? जाइलम। क्या बोलते हैं? जाइलम। और ये जाइलम क्या करता है? ये जाइलम इस जल एवं खनिज को, इस जल एवं खनिज को किस विधि के द्वारा? केशिकत्व के द्वारा। भाई साहब किसके द्वारा? केशिकत्व या कैपिलरी एक्शन के द्वारा कहां तक पहुंचाता है? यह पहुंचाता है कहां तक? पत्तियों तक पहुंचाता है। क्योंकि ये जो फोटोसिंथेसिस हो रहा है वो किधर हो रहा है? ये हो रहा है पत्तियों में। पत्तियों में भी कहां पर? पर्णहरित में, क्लोरोफिल में, जिसके कारण पत्तियों का रंग हरा है। और मेरा आप लोगों से सवाल है, ये जो पर्णहरित है, पर्णहरित में कौन सी धातु मिलती है? बता सकते हैं आप लोग? पर्णहरित में कौन सी धातु मिलती है, कोई बताइए दोस्तों। तीसरा, ये जो आपका कार्बन डाइऑक्साइड है, कार्बन डाइऑक्साइड पेड़ पौधे कैसे अवशोषित करते हैं? याद रखिएगा ये जो पत्तियां हैं, इन पत्तियों में ना ऐसे छोटे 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 क्या होते हैं? छिद्र होते हैं, छोटे छोटे छिद्र होते हैं, जिनको हम लोग क्या बोलते हैं जी? जिनको बोलते हैं हम लोग स्टोमेटा। स्टोमेटा यानी रंध्र। और ये रंध्र क्या करेगा? ये इसको किसको? सनलाइट, मतलब जो कार्बन डाइऑक्साइड है उस कार्बन डाइऑक्साइड को अब्सॉर्ब करेगा, अवशोषित कर लेगा। इस प्रकार से जो पेड़ पौधे हैं उनको क्या मिलता है? कार्बन डाइऑक्साइड मिलता है। कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषण किसके द्वारा? पत्तियों में मौजूद स्टोमेटा के द्वारा, जो पत्तियों में छोटे छोटे छिद्र होते हैं उसके द्वारा। जैसे हमारी त्वचा पर होता है ना छोटा छोटा छिद्र, उसी तरह पत्तियों में भी होता है। और याद रखिएगा ये जो पर्णहरित है, क्लोरोफिल है, इसमें धातु मिलती है कौन सी? मैग्नीशियम। सर ये बात तो ठीक है, आपकी बात मान लेते हैं, लेकिन ये बताइए ये जो ग्लूकोज बना है, इस ग्लूकोज को प्लांट के डिफरेंट डिफरेंट हिस्सों तक कौन पहुंचाता है? याद रखिएगा ये जो ग्लूकोज है इसको प्लांट के डिफरेंट डिफरेंट हिस्सों तक पहुंचाता है एक हिस्सा जिसे हम लोग कहते हैं क्या? फ्लोएम। क्या बोलते हैं? फ्लोएम। और इस फ्लोएम का क्या काम होता है? ये इस फूड को प्लांट के अलग अलग हिस्सों तक पहुंचाता है। लेकिन ये किस विधि का यूज करता है? ये जिस विधि का यूज करता है इस फूड को प्लांट के अलग अलग हिस्सों तक पहुंचाने के लिए, उसे हम लोग क्या बोलते हैं? उसे हम लोग बोलते हैं ट्रांसलोकेशन। क्या बोलते हैं? ट्रांसलोकेशन मेथड कहते हैं, याद रखें।
अब आपके मन में सवाल आता है कि सर ये जो मतलब आपका ये जो ट्रांसपिरेशन है, ट्रांसपिरेशन किसका, क्या, किसे हम लोग ट्रांसपिरेशन कहेंगे? What is transpiration? वाष्पोत्सर्जन का मतलब याद रखिएगा क्या होता है। यहां पर देख रहे हो ये जो कार्बन डाइऑक्साइड, यहां पर जो ऑक्सीजन और वाटर बना है, ये जो आपका देख रहे हैं, ये जो H2O और क्या बना है, ऑक्सीजन बना है। इस ऑक्सीजन और वाटर को रिलीज करना, ये जो ऑक्सीजन और वाटर है इसी को रिलीज करना क्या कहलाता है, ट्रांसपायरेशन कहलाता है, वाष्पोत्सर्जन कहलाता है। लेकिन ये वाष्पोत्सर्जन का काम भी किसके द्वारा होता है, ये वाष्पोत्सर्जन भी कौन करता है, ये काम भी दोस्तों याद रखिएगा, ये वाष्पोत्सर्जन भी किसके द्वारा किया जाता है, इन्हीं रंध्रों के द्वारा होता है। लेकिन इस वाष्पोत्सर्जन के दर को मेजर करने के लिए एक यंत्र का यूज होता है जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, जिसे हम लोग बोलते हैं पोटोमीटर। क्या बोलते हैं? पोटोमीटर। बात समझ में आ रही है? किसी को कोई दिक्कत, कोई समस्या है तो बताइए।